नमस्कार दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज का हम वीडियो वर्ग और वर्गमूल। वैसे तो क्या है, हमारे लिए सभी विषय समान रूप से महत्वपूर्ण है, लेकिन हम क्या करते हैं, गणित से थोड़ा डरते हैं। तो डरने की आवश्यकता नहीं है, बेसिक से शुरुआत करिए, उसके हर बिंदु को क्लियर करते चलिए, जिससे आगे उससे डरने की आवश्यकता नहीं पड़े। तो आज हम शुरू करते हैं वर्ग और वर्गमूल। बिल्कुल ही आसान है, बिल्कुल ये मत सोचिए कि गणित पता नहीं कैसी है, विषय बहुत कठिन है। और वैसे भी मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि सबसे सरल भाषा के रूप में अगर हम देखें तो इस प्रश्नावली के बीच में ही बताऊंगा मैं, इस के जो उदाहरण आएंगे उसके बीच में ही बताऊंगा आपको कि किस तरह से सरल है, कि हमारे कितने अक्षर किस भाषा में होते हैं उसके आधार पर हम देखें तो गणित बहुत ही आसान है। बस उसकी संक्रियाओं को हम समझ लें तो वो हमें बड़े ही आसान लगेगी और बाद में उसमें हमारी रुचि भी बढ़ेगी। तो आइए शुरू करते हैं वर्ग और वर्गमूल। तो आज की इस वीडियो में हम मुख्य रूप से वर्ग के बारे में पढ़ेंगे और उसके बारे में हम समझेंगे उसके कंसेप्ट क्या हैं। तो एक हम जानते हैं वर्ग हमने पहले एक चित्र के रूप में पढ़ा था कि जिसकी चारों भुजाएं समान हों। यदि किसी वर्ग की हर एक भुजा को इकाई माना जाए, अगर हम किसी वर्ग की भुजा को इकाई माने तो उसके लिए हमारे सामान्य सूत्र था भुजा गुणा भुजा, यानी कि एक गुणा एक बराबर एक आएगा और यही इसका वर्ग हुआ। यानी कि हमारा जो उत्तर है उसको हम लिखेंगे इस तरह से। इसी तरह से एक दूसरा उदाहरण और देखते हैं। अगर दो इकाई के रूप में है किसी वर्ग की भुजा, इधर से दो और इधर से भी दो, तो इसका हमारे लिए भुजा गुणा भुजा बराबर चार इस तरह से प्राप्त होगा। और इसे हम लिखेंगे किस तरह से, दो का वर्ग। तो इसमें आगे बढ़ते हैं, हम कुछ एक सारणी में बना लेता हूं जिससे आपको थोड़ा सा समझ में आए। देखते हैं इसको आगे। अब देखते हैं, हमने इसमें थोड़ा सा लिख लिया है, जैसे एक का वर्ग एक, दो का चार, तीन का नौ, यानी कि ये उसी संख्या में उसी संख्या का गुणा। इसी तरह से ये इसमें इसी संख्या का गुणा, यानी चार का वर्ग क्या होगा, सोलह। क्यों? क्योंकि चार का गुणा चार में हो रहा है। इसी तरह से बहुत ही आसान होते हैं उसी संख्या का उसी संख्या में गुणा करना। जैसे ये बारह गुणा बारह, और ये तेरह गुणा तेरह। इसी तरह से चौदह गुणा चौदह करेंगे एक सौ छियानवे और पंद्रह गुणा पंद्रह दो सौ पच्चीस। फिर इनमें हमें थोड़ा सा एक एक रिलेशन यानी रिश्ता देखने में मिलता है कि जैसे इकाई का अंक एक है तो उत्तर में एक आएगा, इनमें इकाई का अंक एक है तो एक आएगा। ये हमें थोड़ा सा इसमें कभी-कभी हम किसी कंपटीशन में अनुमान लगाते हैं, आधार सब यहीं से शुरू होता है, लेकिन हम ढूंढते कहाँ रहते हैं, कहीं और। उसी तरह से जिसमें इकाई का अंक दो है उसमें चार आ रहा है, तो ये एक इनमें आपस में एक रिलेशन होता है संख्याओं में आपस में, जिनको हमें समझना होता है और उसी के आधार पर हमें प्रश्नों को हल करने में बहुत ही सहायता मिलती है। अब देखिए जहाँ पर इकाई का अंक तीन है वहाँ पर क्या आ रहा है, नौ। जहाँ पर इकाई का अंक चार है वहाँ पर क्या आ रहा है, छः आ रहा है। तो इस तरह से इनमें आपस में एक रिलेशन हमें समझ में आएगा। पाँच है तो पाँच, उसी तरह से छः है और जहाँ पर जीरो है वहाँ पर जीरो आएगा। सात के लिए सात और तीन के लिए नौ, इसमें सात है तो नौ, फिर आगे भी बढ़ेंगे तो उसमें भी नौ ही आएगा। इस तरह से आठ के लिए चार आएगा और दो के लिए आया था जो हमारे पहले, इस तरह से। फिर नौ के लिए एक आएगा जहाँ पर इकाई का अंक, तो अनुमान लगाना हो जब हमें कोई उत्तर जल्दी डिफाइन करना हो तो आराम से कर सकते हैं, इसमें ऐसी कोई परेशानी नहीं है। जीरो है तो जीरो ही आएगा। जब हमें जल्दी से अनुमान लगाने के लिए कहा जाता है कि सौ का वर्ग कितना होगा, किसी जिस आंसर में हमारे जिस ऑप्शन में जीरो हो वो हमारे लिए जल्दी से उत्तर मिल जाएगा और फिर हमें आसानी होगी। अब एक छोटा सा इसमें एक आपके लिए बताता हूँ, काफ़ी आसान है और बहुत ही रोचक है। गणित की रोचकता देखिए कितनी अच्छी होती है। जैसे किसी ने कहा एक का वर्ग करिए, यानी एक गुणा एक यानी एक। लेकिन अब किसी ने कह दिया ग्यारह गुणा ग्यारह या ग्यारह का वर्ग, कितना आता है? अभी ये तो छोटी सी संख्या है इसलिए हम इसको कर लेंगे, लेकिन जब हमसे किसी ने कह दिया 111 का वर्ग कीजिए, यानी कि 111 गुणा 111, तो उसका सीधा सा तरीका है, इसमें जितने अंक हैं एक, दो, तीन और फिर वापस उल्टा कर दीजिए, ये इसका उत्तर आएगा। फिर हम देखते हैं एक हज़ार एक सौ ग्यारह, इसका वर्ग कितने अंक हैं इसमें? चार, तो सीधा ही लिखिए एक, दो, तीन, चार, तीन, दो, एक। है आसान तरीका। अब देखते हैं ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह का वर्ग, कितने अंक हैं इसमें? पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर वापस चार, तीन, दो, एक, ये इसका वर्ग आ गया। हमारे कोरिलेशन चल ही रहा है, इकाई का अंक एक है तो सब में एक आता जा रहा है। इसी तरह से एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह का कोई हमसे वर्ग करने के लिए कहे तो भी यही, कितनी ही संख्याएं हों, इसमें अंक हैं हमारे छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और फिर उल्टे हो जाइए पाँच, चार, तीन, दो, एक। ये बहुत ही आसान होते हैं और इनको हम थोड़ा सा भी ध्यान में रखेंगे तो बाद में काफ़ी हमें मदद मिलती है और काफ़ी ये इस तरह के प्रश्न आते रहते हैं। अब एक रिलेशन और देख लेते हैं इस तरह का ही। हमारे जैसे सात का वर्ग, सात का वर्ग आ रहा है, आराम से हमें छोटी सी संख्या है, एक बड़ी और एक छोटी। जैसे सड़सठ का वर्ग, अब सड़सठ के वर्ग में जाके हमें थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, तो इसमें इकाई के अंक तो डबल, ये फर्स्ट वाले, और एक कम एक ज़्यादा, इस तरह से हम बढ़ते जाएंगे। फिर इसका वर्ग तीन बार चार लिख दिए, दो बार आठ और एक बार नौ, जितने अंक हैं उतने ही दौरान होगा। इसी तरह से फिर सॉरी इसका वर्ग और ये, ये इसका उत्तर आ जाता है। यानी कि अगर हम इसको थोड़ा सा भी इनका रिलेशन ध्यान में रखें तो ये करना तो हमें इतना बड़ा गुणा है, लेकिन अगर ध्यान में रहे इनका रिलेशन तो आसानी से हो जाता है। तो गणित काफ़ी रोचक है और इसी तरह से आपको वीडियो लाता रहूँगा। बने रहिए मेरे साथ मेरे यूट्यूब channel educational iceage पर। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.